वेलकम बैक फ्रेंड, दोस्तों नमस्कार। स्पेशल वीडियो होने वाले हैं UPSI स्पेशल कैंडिडेट के लिए। तो भैया आप सभी को पता है, आप सभी के एग्जाम जो है समाप्त हो चुके हैं। अब इसके बाद आपकी आंसर की आने वाली है। आंसर की बहुत जल्द अपलोड कर दी जाएगी। कुछ बच्चों का आज एग्ज़ाम हो रहा है, आज जो है समाप्त हो जाएगा और आपकी आंसर की जो है डाउनलोड बहुत बहुत जल्द अपलोड कर दी जाएगी और आप लोग डाउनलोड करके अपना आंसर की मिला सकते हैं। आपके कितने क्वेश्चन सही होंगे वो आप लोग देख सकते हैं। तो हम लोग इसमें वीडियो में बात करने वाले हैं, जैसे आंसर की जारी होगी उसके बाद फिर आपका रिजल्ट आएगा। ठीक भैया, रिजल्ट आएगा तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए बुलाया जाएगा। कहने का मतलब आपको DV/PST के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, कितने बच्चे पास होंगे? लगभग तीन गुना बच्चे पास होंगे, सब कुछ क्लियर कर चुके हैं कितने बच्चे पास होंगे। तो इसमें हम स्पेशल देखने वाले हैं, या डॉक्यूमेंट्स के ऊपर वीडियो होने वाली है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेगा, कौन कौन सी आपकी गलती नहीं करनी है, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो प्लीज़ इसको केयरफुल होकर वीडियो देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसको देखने के बाद शायद आपको एक कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पूरी YouTube की बात करते हैं पूरा, क्योंकि इसमें हम पूरा डाउट क्लियर कर देंगे। कौन कौन से लगेगा डॉक्यूमेंट्स ए टू जेड, जो जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे UPSI में, जो दो हज़ार सोलह सोलह में डॉक्यूमेंट्स लगा हुआ था वही वही डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। कुछ इसमें एडिशनल डॉक्यूमेंट्स है तो उसको देख लीजिएगा। ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ जो नए कैंडिडेट आए होंगे प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लेना। Subscribe लिखा होगा उसको दबाओ, ग्रे हो जाएगा, उस पर नोटिफिकेशन बना होगा ऑल, उस पर सेलेक्ट कर देना ताकि आपको वीडियो यहाँ पे कोई मिस ना हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी लेट नहीं करते हैं। सबसे पहले हम लोग डॉक्यूमेंट देखें क्या क्या चेक होता है। सबसे पहले आपको मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो गया और आपका लिस्ट में नाम आ गया, तो आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए बुलाया जाएगा। तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट चेक होंगे जहाँ पे आपका DV/PST होगा। तो यहाँ पे देखिए, हाई स्कूल की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, अंक प्रमाण पत्र और आपके प्रमाण पत्र। कहने का मतलब अंक प्रमाण पत्र होगा, एक प्रमाण पत्र सह प्रमाण पत्र होता है उसमें। जो पहले के पास कैंडिडेट होंगे उनके पास दो प्रमाण पत्र होगा, उसको ले जाइएगा। एक अंक प्रमाण पत्र होता है, एक प्रमाण पत्र। ठीक है, और जो लेटेस्ट वाले कैंडिडेट पास होंगे उनके तो ज्वाइंट होकर आती है। हाई स्कूल का भी ओरिजिनल ले जाना होगा और हाई इंटर का भी ओरिजिनल लेके जाना होगा जहाँ पे आपका DV/PST होगा। ओके, उसके बाद ग्रेजुएशन की मार्कशीट लगेगी ओरिजिनल, सभी ओरिजिनल लगेंगी। अभी आपको बताऊँगा कितने फोटो कॉपी कराने इसके। और वहीं पे जाति प्रमाण पत्र की बात करते हैं तो इसको ले जाना होगा। और आगे बात करते हैं तो आपको निवास प्रमाण पत्र ओरिजिनल लेके जाना होगा, ठीक, जहाँ पे आपका DV/PST होगा। उसके बाद आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड आपके पास होगा या फिर ड्राइविंग लाइसेंस होगा, इनमें से कोई एक होगा ले जाना। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आधार कार्ड ही चलता है, तो सबके पास होगा मैक्सिमम बच्चों को, जितने बच्चे एग्जाम दें तो आधार कार्ड ले जाना। ठीक है, आधार कार्ड कंपलसरी है। बाकी यहाँ पे पाँच फोटो कलर ले जाना, ज़रूरत नहीं पड़ती लेकिन ले जाना, वहाँ पे लग लग सकती है। ठीक है, पाँच ले जाना एडिशनल है। और DV/PST का प्रवेश पत्र जो डाउनलोड होगा, आप लोग का जो डाउनलोड मतलब आएगा प्रवेश पत्र, उसको डाउनलोड कर लेना, फोटो कॉपी करा लेना उसका भी, और उसको ओरिजिनल ले जाना और फोटो कॉपी भी ले जाना। ठीक, उसके बाद बात करते हैं डीवी, डीवी चेकलिस्ट आपको कैसे मिलेगी, इसको भी लिंक दे दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि DV PST जो होती है, जो DV चेक लिस्ट होती है, आपको दिखाने वाले DV चेक लिस्ट कैसी होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ले जाना ही होगा, ठीक है, वहाँ पे लगता है। बाकी यहाँ पे देखो एप्लीकेशन फॉर्म जो आप लोग भरे थे, जो आपने फॉर्म भरा था उसको ले जाना, आपके पास सुरक्षित होगा, उसको ले जाना ज़रूरी है, ठीक है। कंपलसरी तो नहीं, लेकिन लेके जाना, देखेंगे वो मिलाएंगे, ज़रूरी है ले जाना। और ई डब्ल्यू एस जो सर्टिफिकेट होगा एडिशनल, इसको ले जाना ही होगा, ये गलती मत करना कि इसको ना ले जाएँ, नहीं दिक्कत हो सकती है, ले जाना प्लीज़। अब भूतपूर्व सैनिक जो होते हैं और इन सब का जो एन ओ सी होता है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है, इसको ले जा सकते हैं आप लोग। और उसके बाद एडिशनल सर्टिफिकेट आपको बता रहे हैं, जैसे एन सी सी कोई कैंडिडेट लगाया होगा उसको ले जाना, ओ लेवल सर्टिफिकेट लगाया होगा तो उसको ले जाइएगा। और आपके पास एडमिट कार्ड जो एग्ज़ाम दिए होंगे, एग्ज़ाम वाला जो एडमिट कार्ड होगा इसको भी ले जाना, एडिशनल है, ठीक, अगर होगा ज़रूर ले जाना ज़रूर, ठीक है, कोई कंपलसरी नहीं लेकिन ले जाना, एडिशनल में जोड़ दिए। बाकी ये सारे चीज़ें लगनी थी आपको, डॉक्यूमेंट्स के ऊपर कंप्लीट हो गया होगा, जब आप लोग पहुँचोगे तो यही सारी चीज़ चेक होंगी, ठीक है, इसके ओरिजिनल होने चाहिए। और आपको बताते हैं जितने सारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगे हैं, आगे दिखाते हैं। यहाँ पे देखो नोट, नोट यहाँ पे देख लीजिए, सभी के दो दो फोटो कॉपी होनी चाहिए, तीन करा लेना, क्या कराना, तीन करा लीजिएगा, सभी की दो दो फोटो कॉपी यहाँ लिखे, तीन करा लीजिएगा, दो वहाँ पे हो सके जमा हो जाएगी, एक अपने पास सुरक्षित रखिएगा, ठीक। इसको दो दो फोटो या तीन तीन फोटो कॉपी करा लेना, फाइल में अच्छे से रख लेना। और गजेटेड ऑफिसर की सिग्नेचर होनी चाहिए, या फिर जो सरकारी होते हैं स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं या फिर टीचर होते हैं गवर्नमेंट, उनकी सिग्नेचर होनी चाहिए। जो आपका मार्कशीट होगा, हाई स्कूल, इंटर, जात प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, उस पर सिग्नेचर होनी चाहिए। या फिर जो गजेटेड ऑफिसर जो डॉक्टर आते हैं, जो सरकारी डॉक्टर होंगे, उनसे सिग्नेचर करा लेना, चालीस पचास रुपये लेंगे, हो जाएगा। बाकी टीचर्स गवर्नमेंट से या फिर प्रिंसिपल से करा लोगे, फ्री में हो जाएगा, ठीक। तो ये तो जानकारी, इतनी सारी जानकारी क्लियर हो गई है, यही डॉक्यूमेंट्स लगेगा, इसके अलावा एक भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा, ठीक भैया, क्लियर हो गया होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद ये सारी कंप्लीट हुए, डॉक्यूमेंट्स चेक हो गया। उसके बाद आपकी क्या नापेगा, मेल कैंडिडेट की बात करते हैं, सबसे पहले आपकी ऊंचाई यानी आपकी हाइट नापी जाएगी, राइट। हाइट में क्या नापी जाएगी, general, E W S, O B C, S C, इनकी हाइट होनी चाहिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, इनकी हाइट होनी चाहिए इन कैटेगरी की, किनकी, general, E W S, O B C, S C, S T. और एस टी की बात करते हैं तो एक सौ साठ सेंटीमीटर इनकी हाइट होनी चाहिए, एक सौ, एक सौ साठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट। अब वहीं पे इनकी छाती भी नापी जाती है, तो यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे देखिए मेल कैंडिडेट की छाती भी नापी जाती है, तो general, E W S, O B C, S C, ठीक, तो इनकी होनी चाहिए बिना फुलाए, बिना फुलाए एक उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक, उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए बिना फुलाए। और फुलाने के बाद पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद टोटल इतनी होनी चाहिए चौरासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद, यानी पाँच सेंटीमीटर आपको फुलाने हैं, इससे ज़्यादा हो सकता है, इससे कम कतई नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये तो मिनिमम है, इतना होना ही होना चाहिए इन कैटेगरी के लिए, ठीक, उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए प्लस पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद फिर उसके बाद चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए, तो क्वालिफाई आप लोग हो जाओगे। बाकी आपका ज़्यादा होगा कोई दिक्कत नहीं होगी, जितना ज़्यादा होगा, जैसे मान लीजिए अस्सी है, अस्सी है तो प्लस पाँच सेंटीमीटर फुला देना, आराम से आप लोग क्वालिफाई हो जाओगे, ठीक।
उसके बाद यहाँ पे देखिए एस टी की बात करते हैं तो इनकी सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए बिना फुलाए, और पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद इनका बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए एस टी कैंडिडेट। उसके बाद महिलाओं की बात करते हैं तो यहाँ पे महिलाओं को देख लीजिए, general, E W S, O B C, S C. और जो महिलाओं को बताएं डॉक्यूमेंट, जो जो ऊपर दिखा गया है, जो जो ऊपर बताए हैं डॉक्यूमेंट, ये महिलाओं को भी लगेगा और पुरुषों को भी लगेगा, ठीक भैया, दोनों का। बाकी यहाँ पे देखिए लंबाई देख लीजिए फीमेल की कितनी होती है, general, E W S, O B C, S C, इनकी होती है एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट, इनकी सबसे पहले यही नपेगी। उसके बाद एस टी कैंडिडेट की फीमेल में एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर इनकी हाइट ये नापी जाएगी। उसके बाद महिलाओं की एक चीज़ और नापी जाती है, यहाँ पे देखो महिलाओं का वजन नापा जाता है, ठीक है। मिनिमम आपका चालीस के जी वजन होना ही होना है, इससे कम होगा तो आप लोग बाहर हो जाएंगे, इससे ज़्यादा होगा चल जाएगा, ठीक है। ओवर वेट इससे कोई मायना मायने नहीं रखता, लेकिन आपका अंडर वेट नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब है चालीस किलो, चालीस किलो से एक किलो भी नहीं कम होना चाहिए। उनतालीस होंगे तो आप लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, चालीस से प्लस होना चाहिए और माइनस नहीं होना चाहिए किसी भी हालत में, ठीक, मिनिमम इतना होना ही होना है। उसके बाद बात करते हैं नोट, महिलाओं का चेस्ट यानी छाती जो है उनकी नहीं नापी जाती, कट कर दी है, ये आपका कंपलसरी नहीं, सिर्फ पुरुषों की नापी जाती है, राइट। ये तो महिलाएं, महिलाओं का चेक नहीं होता है सब। तो भैया महिलाओं को सिर्फ दो चीज़, हाइट और उनकी वेट, यही सब नापा जाता है। और उसके बाद यहाँ पे देखते हैं और ऑल कैंडिडेट, यहाँ पे देखो सारे प्रक्रियाओं को गुजरने के बाद फिर उसके बाद जितने सारे बच्चे पास होंगे क्वालिफाइड हो जाएंगे तो रनिंग के लिए कॉल किए जाएंगे, ठीक है। रनिंग के लिए आप लोग जाओगे तो यहाँ पे देखो देख लेते हैं मेल की कैंडिडेट की और फीमेल की, ठीक भैया। तो मेल की बात करते हैं तो 4.8 किलोमीटर 28 मिनट में दौड़ना होगा, और महिलाओं की वहीं बात करते हैं 2.4 किलोमीटर आपको 16 मिनट में दौड़ना होगा, ठीक। इतने में आप लोग दौड़ निकाल लेते हैं तो फिर क्वालिफाइड हो जाएंगे। फिर उसके बाद एक मेरिट, फाइनल मेरिट लिस्ट लग जाएगी, फाइनल मेरिट लिस्ट लग जाएगी, उसके बाद आप लोग क्वालिफाई कर जाएंगे मेडिकल के लिए, ठीक है। फिर मेडिकल में आप लोग पास हो जाओगे तो उसके बाद फिर आपको ज्वाइनिंग लेटर आपके घर पे आ जाएगा, ठीक। जानकारी कैसी लगी स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, यही डॉक्यूमेंट्स लगेगा। यहाँ पे देखो स्क्रीनशॉट लो अच्छे से, इसको लो स्क्रीनशॉट यहाँ तक, उसके बाद यहाँ से आगे बढ़ो, यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको ले लेना, उसके बाद यहाँ से स्क्रीनशॉट लो, ठीक हो गया। उसके बाद यहाँ आगे देखो, यहाँ पे लीजिए स्क्रीनशॉट, उसके बाद यहाँ से लो, क्लियर हो गया होगा, अच्छे से क्लियर हो गया होगा यही सारे। अब डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जो वीडियो थी स्पेशल कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको DV चेक लिस्ट दिखा देते हैं, DV चेक लिस्ट कैसी होती है, कैसे डाउनलोड करना होगा। यहाँ पे देखो स्क्रीन पे आपको दिख रही होगी एक DV चेक लिस्ट है, ठीक भैया, DV चेक लिस्ट है। और यहाँ पे जूम करते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कांस्टेबल सिविल पुलिस और कांस्टेबल पीएससी, ये 2018 का सेम ऐसे आपको दिखेगा, ठीक है। वहाँ पे लेकिन आपको लिखा रहेगा UPSI, ठीक है। तो इसको हम एग्जाम्पल में आपको समझा दे रहे हैं, ऐसे ऐसे आपका DV चेक लिस्ट होगा। तो वहाँ पे देखो फोटो युक्त पहचान पत्र लिखा रहेगा, निवास प्रमाण पत्र लिखा रहेगा, और उसके बाद देखो OBC certificate, SC certificate, उसके बाद यहाँ देखिए एसटी हो जाएगा, उसके बाद यहाँ देखो एक सर्विसमैन, सब कुछ यहाँ पे अच्छे से दिया रहेगा, ठीक है। ऐसे आपको वहाँ पे ले जाना होगा। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसे होंगे, तो जैसे मान लीजिए आपके पास हाई स्कूल है तो यहाँ पे टिक करना होगा, हाई स्कूल हमारे पास है, इंटर है तो इंटर टिक करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे टिक करना होगा, ठीक। वहाँ पे DV चेक लिस्ट का मतलब यही है, वहाँ पे टिक कर देंगे जो जो डॉक्यूमेंट्स आपके लगे हुए हैं। तो यहाँ पे देखो ऐसे डॉक्यूमेंट्स आपको एक निकलवाना होगा, लिंक आपको शेयर कर दूंगा, जैसे आते ही DV चेक लिस्ट आ जाएगी UPSI की, तो हम आपको लिंक नीचे दे दूंगा, इसी वीडियो के नीचे लिंक दूंगा, आके वहाँ पे डाउनलोड कर लेना, यही लगेगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं लगेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखो, बाकी वो लोग वेरीफाइड कर देंगे यहाँ से यहाँ तक उनके लिए, ठीक है, जो ऑफिसर होंगे। बाकी यहाँ तक आपके लिए, यहाँ तक देखो यहाँ पे जैसे मान लीजिए एनसीसी सर्टिफिकेट, यहाँ पे ओ लेवल सर्टिफिकेट अगर आपके पास रहेगा टिक करोगे, और एनसीसी सर्टिफिकेट रहेगा टिक करोगे, और उसके बाद आगे बढ़ते हैं, बाकी यही टिक करना होगा आपको, वहाँ ले जाके आपको जमा करना होगा, ठीक है। बाकी ऐसे आ जाएगी DV चेक लिस्ट, हम आपको वीडियो बना दूंगा, उसको नीचे लिंक दे दूंगा, आप लोग डाउनलोड कर लेना आराम से। सब कुछ क्लियर करने के बाद अच्छे से जाके वहाँ पे DV/PST कराना, आराम से पास हो जाओगे, ठीक। यही आपको जानकारी देनी थी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you, धन्यवाद।